Hello students, कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome to Unacademy platform Unacademy लेकर आया है सभी NEET aspirants के लिए All India Test Series तो Unacademy All India Test Series कब से स्टार्ट होने वाली है? किस टाइम पर होगी? क्या syllabus है? क्या rewards है? क्या fees है? ये सभी चीज़े मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ तो लास्ट तक वीडियो को बिलकुल दिहान से देखिए और एक एक बात को दिहान से सुनिए तो Unacademy लाया है All India Test Series NEET UG 23 students के लिए ये जो टेस्ट होने वाली है 12th March से ये Test Series स्टार्ट होने वाली है ये Test Series हर संडे होने वाली है और इसका जो टाइमिंग रहेगा वही रहेगा जो NEET examination का रहता है that is 2 p.m. to 5.20 p.m. हमारा NEET का भी ही टाइम है इसी टाइम में Test Series देंगे तो एक्जाम के लिए बहुत बढ़िया प्राक्टस हो जाएगी Unacademy All India Test Series एक Mock Test Series है जो 10,000 से भी जादा learners देने वाले है तो result में जब आपकी ranks आएगी तो आप अपना competition पता कर पाएंगे आप आपकी position पता कर पाएंगे और कितनी क्या कैसी महनत करनी है वो बिलकुल अच्छे से आप लोगों को समझाने लगेगा ये जो paper है ये बनाने वाले हैं इंडिया के top educators उसी pattern पे जस pattern पे NEET 23 होने वाली है past year का trends का analysis करकर और बहुत बढ़िया questions होंगे और इसमें जो भी marks आएंगे इससे आप बिलकुल figure out कर पाऊगे क्या आपके preparation कितनी है क्या महनत करना है and questions में से हो सकता है काफी सारे questions NEET examination में repeat भे हो जाएं so this is going to be an amazing test series साथ में क्या-क्या benefits है तो आप ये वाली जो test है ये online and offline mode दोनों में attempt कर सकते हैं आप घर पे बैठे अपने laptop से mobile से इस test को दे सकते हैं या फिर आपके nearest center पर जाके अन academy के इस test को सारे learners इस test में appear हो रहे हैं top educators बना रहे हैं बिलकुल आपको real exam like experience मिलेगा and आपको estimated NEET UG rank भे मिलेगी आपकी कि अगर आपकी इस test में इतनी आ रही है तो NEET में क्या आपकी rank आ सकती है test के जो results होंगे आपको 28 hours के अंदर बिलकुल available हो जाएंगे और सिफ result अबलिबल नहीं होंगे आपका जो test आपने दिया है उसका analysis भी आपको पता चलेगा कि physics में आपने कितने सही करें कितने correct हैं कितने incorrect हैं क्या marks आ रहे हैं और बाकी students ने कितने students ने उन question को गलत किया कितनों नहीं किया इस तरीके से आप उसका और better analysis कर पाएंगे और आपको पूरे paper का जो है video solution मिलते रहेगा जो top 10 rankers होंगे हर mock test में उन्हें बहुत सारे gifts and vouchers मिलने वाले और अगर आपने register किया है इस test series के लिए और आप NEET UG23 में भी एक अच्छा rank score करते तो आपको 25 lakh तक के prizes मिल सकते हैं जैसा कि मैं आपको बताती हूँ यह unacademy का achiever reward है कि अगर आपने यह test series में किया अगर आप plus student है iconic student है या फिर offline center पर जाते हैं और अगर आपकी यह rank आती है All India rank 1, 2 से लेके बिलकुल you know 1000 तक तो आपको respectively इतने का cash price बिलकुल available रहेगा तो मतलब बहुत ही अच्छे बात है यह तो एक scholarship money आप लोगों को दिया जाएगा और अगर आप इस जो test series है यह mock test series है अगर आप उसमें top 10 rankers में आते हैं आपके लिए यह awards हैं जैसा कि आप screen पर देख पा रहे हैं अब क्या-क्या questions आपको इस unacademy all India test series से related होंगे सभी questions का answer देते हैं exam की fees क्या है अगर आप plus के student है या iconic के student है या unacademy center पर already enrolled है तो यह test series आपके लिए free of cost है आपको सिफ जो मैं link बताऊंगे उस link पर click करना है और इस test series के लिए register करना है आपका register mobile number डालना है OTP डालना है and simply register करना है आपके लिए free of cost है जो दूसरे learners है वो unacademy all India test series NEETUJ23 का जो है उसे खरीच सकते है 999 rupees में और इसको और बढ़िया बात है कि अगर आप यहाँ पर code यूज करते हो जब आप link को click करते हो new learner और code यूज करते हो dr. pranali आपको 200 rupees और कम हो जाते है and आप इस test series को सिर्फ 799 rupees में दे पाते है अब इस test का syllabus क्या है तो जो test का syllabus है इसमें पूरा NEETUJ का syllabus कवर होगा कितने test conduct होंगे तो हर Sunday को होंगे 12th मार्ट से start हो रहे है 30th आपरल तक चलेंगे और जो total number of test रहेंगे वो 8 रहेंगे learners इस test को कहां attempt कर सकते है offline test वाले क्या करेंगे कि admit card जो आपको visible होगा जब आप इसके लिए register करेंगे उसके बाद उसको print करवा कर आप exam center पर जा सकते हैं वो आपके examiner उसको verify करेंगे आपको 30 minute पहले center पर जाना होगा test start होने के पहले और इस तरीके से आप offline mode में जाकर ये test दे सकते हैं अगर आपको ये test online देना है तो आप इसे online register कर दीजिए and आप online test जो है वो अपनी app पर ही दे पाएंगे आपको जो test का link है वो registered email id पर मल जाएगा can the mode of exam online offline be changed after submitting registration एक बार आपने registration कर लिया फिर आप online offline ऐसा change नहीं कर सकते हैं इसलिए starting में ही सई सेलेक करना कौन एंडरोल कर सकता है test series में जो भी student नीट UG23 के लिए अपियर कर रहा है वो test series में एंडरोल कर सकता है ठीके अब test का result कब आएगा 48 hours के अंदर आ जाएगा उसी portal पर आ जाएगा जहां पर आपने test दिया है ठीके offline में भी display हो जाएगा और आपको email पर जो link है उसे पता चल जाएगा विल दे analysis class भी scheduled for paper discussion बिलकुल analysis class scheduled होगी next day इसके बाद how many times can a learner attempt a test? Learner इस test को सिफ एक बार attempt कर सकता है लेकिन वो paper बार बार देख सकता है जो है complete करने के बाद क्या rewards and scholarship मिलेंगे तो अगर आप top 1000 में आते हैं NEET UG 23 में तो आपको 25 लाग तक के prizes मिलेंगे और अगर आप top 10 आते हैं in mock test में तो भी आपको vouchers मिलेंगे अब इसके लिए कैसे register करना है description में जो link है उस link को click करना है and आप register कर सकते हैं या फिर आप इसे scan कर लें तो आप directly वहीं पर पहुँच जाएंगे scan करना है, payment करना है और test ले सकते हैं तो इस तरीके से 12th मार्ट से start होने वाली test series का आप पार्ट ले सकते हैं and अपनी NEET preparation को और better and और stronger सकते हैं because this test series will be very amazing for all the learners and अगर आप 10 मार्ट टेस्स देके NEET examination में जाएंगे तो उस दर डर कम लगेगा practice जादा होगी and आपका time management और better हो पाएगा तो all the best for all the NEET 23 NEET experience and जल्दी से enroll कर लीजे